जाइए। नाउ गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम अपना स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर नंबर वन इलेक्ट्रिसिटी यस सबसे पहले चैप्टर नंबर वन इलेक्ट्रिसिटी जो है वो हमारा करंट से रिलेट करता है और करंट हमारा जो रिलेट करता है वो हमारा करता है चार्जेस से रिलेट। तो हम सबसे पहले किसके बारे में पढ़ते हैं? चार्जेस के बारे में पढ़ते हैं। चार्जेस को किस तरीके से क्रिएट किया जाता है ये तो हमने पढ़ा हुआ है जैसे केमिस्ट्री में। केमिस्ट्री में किसी भी एटम पर, जैसे हम कोई भी एटम लेते हैं, मान लो हम ले लेते हैं एन ए अपना सोडियम। सोडियम का एटॉमिक नंबर जो होता है वो कितना होता है? सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है हमारा इलेवन। तो अगर हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे तैयार करते हैं तो इसका कॉन्फ़िगरेशन होता है टू, एट एंड वन। तो लास्ट जो हमारी आउटर बिट होती है उस आउटर बिट में हमारे कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? एक इलेक्ट्रॉन होता है हमारा। तो हमने देखा कि नाइट्रोज सोडियम जो है, सोडियम पे के आउटर मोस्ट सेल जो है उस पर हमारा वन इलेक्ट्रॉन होता है। तो इसका मतलब ये वन इलेक्ट्रॉन ये किसी को भी दे सकता है। तो इस पर एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होता है, इसका मतलब इस पर आ जाता है हमारा पॉजिटिव चार्ज। तो इसका मतलब ये वाला जो हमारा एक है इसको हम कहेंगे पॉजिटिव चार्ज एटम। ये पॉजिटिव चार्ज है हमारा। इसी तरीके से अगर हम नेगेटिव चार्ज की बात करते हैं तो नेगेटिव चार्ज का हम एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे ऑक्सीजन है हमारा। तो ऑक्सीजन का जो हमारा एटॉमिक नंबर होगा वो एट होगा। एट का मतलब होगा टू और सिक्स। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होता है वो टू और सिक्स होता है। सिक्स का मतलब ये हुआ कि इसका जो आउटर मोस्ट है उस पर सिक्स आया, यानी कि एट होना चाहिए हमारा टोटल। तो हमारे पास यहाँ दो की कमी रहती है, यानी कि ये इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं कहीं से भी। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, क्योंकि इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं इसलिए इस पर हमारा चार्ज कितना होता है, माइनस का टू। ओके, तो इसका मतलब ये माइनस का टू, इस पर कितना चार्ज आ गया, इस पर नेगेटिव चार्ज आ गया है माइनस का टू। ओके, तो ये होते हैं हमारे चार्जेस। ओके, तो आ, हम अपनी इलेक्ट्रिसिटी में, ये तो हुई कुछ केमिस्ट्री की बातें, तो हम अपने इलेक्ट्रिसिटी में स्टार्ट करते हैं सबसे पहले चार्जेस से। ये हर एटम पर कुछ ना कुछ चार्ज ज़रूर होता है, पॉजिटिव चार्ज हो या फिर नेगेटिव चार्ज हो। तो हम कैसे बनाते हैं हमारे इस चार्जेस को, और ये जो चार्जेस होते हैं ये क्या करते हैं, एक प्रॉपर्टी होती है हमारे इसकी रबिंग प्रॉपर्टी। रबिंग प्रॉपर्टी से चार्ज होते हैं वो एक एटम से दूसरे एटम में ट्रांसफ़र हो सकते हैं। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं एक, जैसे हमारी ग्लास रॉड है तो ग्लास रॉड को अगर हम सिल्क मेटल के साथ, सिल्क मटेरियल के साथ में अगर हम इसको रब करते हैं तो हमारे पास पॉजिटिव चार्ज एक्वायर हो जाता है। इसी तरीके से अगर हम ईबोनाइट की रॉड होती है एक, तो ईबोनाइट की रॉड को अगर हम वुलन के साथ में रब करते हैं तो हमारा उस पर नेगेटिव चार्ज एक्वायर हो जाता है। तो ये वाली जो प्रॉपर्टी है ये हमारी रबिंग प्रॉपर्टी होती है कि रब प्रॉपर्टी से चार्जेस जो होते हैं वो एक मटेरियल से दूसरे मटेरियल में ट्रांसफ़र हो जाते हैं और पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज को एक्वायर कर लेते हैं। ओके, तो हमारे पास यहाँ पर ये तो हुए चार्जेस। हमारे पास ये भी हमें पता हो गया एक टाइप्स के बारे में कि हमारे पास जो है चार्जेस जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। कौन-कौन से? एक तो पॉजिटिव चार्ज होता है, दूसरा हमारा होता है negative, positive and negative charge. ठीक है, तो पॉजिटिव चार्ज को हम किस तरीके से बनाते हैं? ग्लास रॉड को सिल्क मटेरियल के साथ में रब करते हैं तो पॉजिटिव चार्ज बन जाएगा, और इबोनाइट की रॉड को अगर हम वुलन के साथ में रब करते हैं तो हमारा नेगेटिव चार्ज एक्वायर हो जाएगा इसमें। डन। तो ये हो गई हमारी टाइप्स। नेक्स्ट हम आ, बात कर देंगे इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में। प्रॉपर्टीज़ ऑफ चार्जेस। चार्जेस की सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी क्या होती है? फर्स्ट नंबर प्रॉपर्टी है कि हमारा जो अनलाइक चार्जेस होता है, अनलाइक चार्जेस अट्रैक्ट करता है हमेशा, attract to each other. Unlike charges attract to each other. Unlike का मतलब क्या होगा? जैसे हमारा पॉजिटिव और नेगेटिव, या फिर हमारा नेगेटिव और पॉजिटिव, इसको हम बोलेंगे अनलाइक। अगर हमारे पास पॉजिटिव चार्ज है और दूसरा नेगेटिव है, इन दोनों को हम पास में लाते हैं तो वो हमेशा अट्रैक्ट करेगा। या फिर हमारा नेगेटिव है और पॉजिटिव को हम पास में लाते हैं तो वो भी हमेशा अट्रैक्ट करेगा। दूसरी चीज़ होती है हमारी लाइक चार्जेस। लाइक चार्जेस जो होता है वो हमेशा हमारा क्या करेगा? रिपेल करेगा। ठीक है, लाइक चार्जेस का मतलब क्या हुआ? लाइक मतलब एक जैसे, जैसे पॉजिटिव पॉजिटिव या फिर नेगेटिव नेगेटिव, इस तरीके से हमारा ये लाइक चार्जेस होता है। तो हमारे पास जो प्रॉपर्टी हुई उस प्रॉपर्टी में दो प्रॉपर्टी आई, एक तो unlike charges attract each other and like charges repel each other.